हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लखन और स्वागत है आपका आज की वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ट्रिपल सी की। दोस्तों, ट्रिपल सी एक कंप्यूटर का बेसिक कोर्स होता है और ये क्यों करना ज़रूरी है, इस, इसके लिए भी बात करेंगे हम और इसमें कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये भी बात करेंगे। दोस्तों, कंप्यूटर का बेसिक कोर्स है तो बेसिक क्वेश्चन ही आते हैं इसमें। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं इससे रिलेटेड वीडियो बनाते रहूँगा। दोस्तों, पहले बात कर लें कि ये कोर्स ज़रूरी क्यों है हर स्टूडेंट को करने के लिए। दोस्तों, ये देखो उन्नीस सौ तिरपन वैकेंसी अभी आई थी उत्तर प्रदेश में और इसमें क्वालिफिकेशन जो मांगी थी वो twelfth pass, simply twelfth pass होना चाहिए, बाकी सब ट्वेल्थ पास हो जाते हैं, लेकिन इसमें क्राइटेरिया रखा था वो वो ट्रिपल सी के लिए अवेलेबल था। मैं इसका नोटिफिकेशन आपको दिखा देता हूँ। नोटिफिकेशन में साफ लिखा रखा, साफ लिख रखा है इसमें। देखो देखो दोस्तों, ये ग्राम सभा अधिकारी जो बीडीओ की वैकेंसी होती है उसमें पंद्रह सौ सत्ताईस वैकेंसी थी और इसका पे स्केल भी अच्छा खासा है। और यहाँ पर हम बात करें तो इसकी जॉब लोकेशन उत्तर प्रदेश होती और जो एबिलिटी क्राइटेरिया था ग्राम विकास पंचायत अधिकारी की वीडियो थी, इसमें क्वालिफिकेशन देखो दोस्तों, क्वालिफिकेशन साफ दिखाई दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन, ये education qualification candidates should have be passed tenth plus two any stream from recognised board, कोई से भी बोर्ड से ट्वेल्थ होना अनिवार्य था और उसके साथ must have triple C certificate of NIELIT. दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो ट्रिपल सी का ट्रिपल सी का जो कोर्स होता है ये दिल्ली में एक संस्था है निलिट, वही अप्रूव करती है सारे ट्रिपल सी के। अगर आप कहीं से भी ट्रिपल सी का करोगे तो वो मान्य नहीं होगा दोस्तों। एक ही संस्था है पूरे ऑल इन इंडिया में जो ट्रिपल सी का, ट्रिपल सी और ओ लेवल ए लेवल के आदि फॉर्म अलाउ करती है। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसके बारे में और क्या-क्या डिटेल्स, कैसे क्वेश्चन आते हैं और क्या-क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूं कि आपकी जो फीस होगी वो पाँच सौ नब्बे रुपये की होती है, ठीक है दोस्तों। और इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसका जो इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हंड्रेड क्वेश्चन, हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, जिसमें से आपको फिफ्टी नंबर स्कोर करना पड़ता है। दोस्तों इसमें प्लस पॉइंट ये है कि इसमें अभी माइनस मार्किंग नहीं है। तो प्लस पॉइंट है दोस्तों, हो सकता है आने वाले समय में इसमें माइनस मार्किंग हो जाए, लेकिन अभी माइनस मार्किंग नहीं है। तो दोस्तों सबसे अच्छा बेस्ट तरीका है आज ही इस फॉर्म को फिलअप कीजिए और एक महीने बाद इसका एग्ज़ाम होगा। जैसा कि मैंने नेक्स्ट वीडियो में बताया है, मेरे मैं इस उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको फॉर्म कैसे भरना है मैंने उसमें पूरा बताया हुआ है। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसमें क्वेश्चन कैसे आते हैं। दोस्तों क्वेश्चन इसमें सिंपल आते हैं, जैसे कि बेसिक कंप्यूटर, कंप्यूटर के जो बेसिक होते हैं किसी भी बुक से, किसी भी बुक से नहीं आते हैं। कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन आएगा ऐसे बैंक रिलेटेड, मैं क्वेश्चन को प्रोवाइड करा दूंगा आपको। जैसा सिंपल क्वेश्चन आते हैं जिसमें फिफ्टी, फिफ्टी, जिसमें fifty question true and false के रहते हैं, true and false fifty question. उसमें से अगर आप तीस या चालीस नंबर ले आते हो आराम से, तीस या पैंतीस नंबर तो आराम से आ जाते हैं दोस्तों उसमें ट्रू एंड फॉल्स में। और जो फिफ्टी क्वेश्चन रहते हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप रहते हैं, फिफ्टी क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप रहते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे, उसमें से उसमें से आपको पंद्रह या सोलह नंबर आराम से आ जाते हैं, पंद्रह या सोलह तो आराम से ले आओगे, कहीं भी, भी स्कोर कर सकते हो, तो आराम से आपका पेपर निकल जाता है। इसमें जो बनता है वो नंबर नहीं दिए जाते हैं, इसका जो रिजल्ट आता है एक महीने बाद इसमें ग्रेड दिया जाता है, A B C D, D तक इसमें दोस्तों ग्रेड दिए जाते हैं। तो आप देख लीजिएगा जैसा भी, लेकिन जब भी कोई वैकेंसी आती है तो किसी भी वैकेंसी में ग्रेड को मान्यता नहीं दी गई है, खाली आपके पास सिंपली, सिंपली आपके पास ये कोर्स होना चाहिए दोस्तों, आप कर लीजिएगा। बाकी पास तो हो ही जाते हैं, फॉर्म, फॉर्म फिलअप कीजिए, एक बार नहीं होगा तो अगली बार में आराम से निकल जाएगा, आपको आइडिया आ जाएगा कि कैसा पेपर आता है इसका। और बाकी अगर आपको इसके क्वेश्चन चाहिए होंगे तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन बना दूंगा, पचास क्वेश्चन मिनिमम बताऊंगा, जिसमें से तीन या चार क्वेश्चन आराम से आ जाएंगे अगली वीडियो में। तो दोस्तों देख लीजिएगा, फॉर्म सबमिट कर लीजिएगा, और कोई भी इससे रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर पूछनी हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। और बाकी नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसके क्वेश्चन कैसे आते हैं और इसको मैं पास होने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। तो थैंक यू, थैंक यू दोस्तों, वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन आसानी से आ जाए। तो थैंक यू सो मच।